आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is which of the four alternatives given below is a correct water image of the question figure. तो यहाँ पे बेसिकली इस क्वेश्चन figure का वाटर इमेज हमें फाइंड आउट करना है, जो कि इन चारों में से कोई एक ऑप्शन है जो इस क्वेश्चन figure का वाटर इमेज है। तो वाटर इमेज कैसे बनेगा इसका? सबसे पहले तो यहाँ पे जो figure दी गई है वो कैसी है, क्वेश्चन figure कैसे दी गई है, ये इस तरीके से स्क्वायर है, स्क्वायर के अंदर क्या है, फिर एक सर्कल है, छोटा स्क्वायर, इस तरीके से एरो, ये तो हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। वाटर इमेज फाइंड आउट करना है तो हमारा मिरर कहाँ पे प्लेस होना चाहिए, बॉटम में। ये हमारा मिरर है। तो अब इसका वाटर इमेज बनाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या बनेगा, जो ऑब्जेक्ट मिरर के पास होता है वो ही इमेज में भी मिरर के पास होता है। तो ये जो एरो है वो मिरर के पास है, तो ये इमेज में भी मिरर के पास बनेगा। तो ये इस तरीके से इसका वाटर इमेज बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो स्क्वायर है वो यहाँ पे आ जाएगा, और ये वाला सर्कल यहाँ पे आ जाएगा, और ये वाला जो साइन है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ये वाटर इमेज है इस क्वेश्चन figure की, ठीक है। बस ये वाला जो पोर्शन है ये शेडेड होगा, ठीक है। अब हमें देखना है कि कौन से ऑप्शन से जो हमने ड्रॉ किया वो मैच कर रहा है। अगर हम ऑप्शन वन में देखें तो ये वाला जो साइन है और ये जो सर्कल है इनकी पोजीशन इंटरचेंज करनी थी तभी ये सही होता, यहाँ पे ये गलत है, इसलिए ऑप्शन वन को हम रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद है ऑप्शन टू में गए, ऑप्शन टू में क्या है, ऑप्शन टू में ये स्क्वायर का वाटर इमेज सही बना है, इस एरो का भी सही बना है, इस प्लस साइन का भी सही बना है, इस सर्कल का भी सही बना है। जो हमने ड्रॉ किया है और जो यहाँ सेकंड ऑप्शन में ये सेम है, इसलिए जो सेकंड ऑप्शन है वो ही इस क्वेश्चन figure का करेक्ट आंसर है, मतलब वो ही इसका वाटर इमेज है। ऑप्शन थ्री को इसलिए रिजेक्ट किया क्योंकि यहाँ पे भी वही जो ऑप्शन वन में है कि ये जो सर्कल है और ये जो प्लस साइन है इनका पोजिशन अलग है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थ्री को भी रिजेक्ट कर दिया। और ऑप्शन फोर को यहाँ पे ये जो स्क्वायर और एरो है इनका साइन जो है इनकी प्लेस जो है वो अलग है, इसलिए ऑप्शन फोर को भी रिजेक्ट कर दिया। करेक्ट आंसर है यहाँ से option two. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।